यहां पे एक एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ आज आपके सामने जो मैं पोईम एक्स्पेंट करने जा रहा हूँ वह है एंची आटी क्लास 10 जो इंग्लिश बुक है आपकी फर्स्ट प्लाइट उसकी पोईम नंबर थर्ट टाइगर इंद जू जिसका हिंदी मिनिंग होत इस प्लाइगर किया है तो इसे सब्सक्राइब किजिए और शेयर किजिए और इस वीडियो को लाइक किजिए तो स्टार्ट करते हैं आटाइगर इंद जू इस पोईम कंट्रास्ट इंद जू विध जिए इस नेचरल हैबिटेट दपोम मूब्स पॉम दीजू तो इस जं जंगल इस पोईम कंट्रास्ट इंद जू यहाग जो कविता है यह जो पोईम है वो बताती है एक जो बाग है वो चुणिया करके अंदर है और एक दूसरा जो बाग है वह अपने नेचरल हैबिटेट में है अपने प्राकरतिक जू आवास है उसमें है पोईम शो समीथ पॉइम को पढ़िए and say which strangers speak about the tiger in the Jew और बताईए कि कौन से जो strangers है वो जू के अंदर एक tiger के बारे में बताते हैं and which ones speak about the tiger in the jungle और कौन सा जो stranger है वो एक ऐसे tiger के बारे में बताता है जो जंगल के अंदर है तो यह हमारी पॉइम है इसको इसके जो पॉइम के तो इसके पॉइम के तो स्टार्ट करते हैं he stalks in his vivid steps the few steps of his cage और pats of velvet quiet in his quiet rage he should be lurking in shadow sliding through long grass near the water hole where plump deer pass he should be snarling around houses at the jungle's age bearing his white fangs his claws terrorizing the village but he is locked in a concrete cell his strength behind bars stalking the length of his cage ignoring visitors he hears the last voice at night the patrolling cars and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars अब इसका हम one by one line by line Hindi meaning करने जा रहे हैं he stalks in his vivid strip वह दूर से ही अपने जो चमकदार उसकी जो धार्या होती है उनमें चलता हुआ दूर से ही वो दिखाए देता है the few steps of his cage उसके जो cage means होता है पिजरे अपने पिजरे में उसके कुछ ही कदम हो चल पाता है लेकिन उसको हम दूर से ही देख सकते हैं क्योंकि जो उसकी चमकदार धार्या है उनके खारण अब वह इस जो पेराग्राफ में जो टाइगर है वो चिनिया घर के अंदर बंद है the few steps of his cage इसलिए वो जो उसका पिजरे है उसमें कुछ ही कदम हो चल सकता है क्योंकि पिजरे चोटा सा होता है उसके अंदर वो बाग कैद है इसलिए वो कुछ कदम ही चल पाता है और अपने जो उसके जो पैर है उनसे वो थोड़ा ही कदम की दूरी उस पिजरे के अंदर बंद कर सकता है वह चाया में यहाँ पे जो लर्किंग मीन्स होता है वो किसी की मतलब घात लगा रहा है त्सक्राय करें है वहाँ वहाँ पे ख़ीपा हुआ यह ऑवे बैठा था इसका मीन्स है डाल पे नसंदीक में हैं फोर नहीं मिन्स होता है मोटे जहां से मोटे हीरन गुजरते हैं वह उस रास्ते पर अभी घात लगा करके बैठा हुआ है उन हीरनों के इंतजार में अपने शिकार के इंतजार में घात लगाए हुए बैठा है तो इस जो वाइट फैंक्स इस क्लॉज टेरराइजिंग विलेज थार्ट पैरग्राफ ही सुट भी स्नालिंग अराउंड हाउसेज वह घर के इदर उदर माकानों के इदर उदर घूम रहा है जो बाग अगर जंगल में भी रहता है तो हम इससे नहीं कह सकते हैं कि उसका जो इंसान है उ जो बाग है इस पैरग्राप में मकानों के इदर उदर घूम रहा है जो मकान जंगल के किनारे पर बसे हो एं बेरिग इस वाइट फैंक्स मीन्स out विलेज है और को और अपने cloth means होता है पंजे उनको फैला आ रहा है फैलाते वे गुर रहा ता है टेरराइजिंग दविलेज और पूरे गाउव में उसने टेरराइजिंग means डराता है अपने पूरे in a concrete cell his strength behind bars stocking the length of his case ignoring visitors but he is locked in a concrete cell परन्तु अभी वह हो एक concrete के cell means डबे के अंदर बंद है his strength behind bars और जो उसकी सकती है उसकी जो ताकत है वो अभी bars के अंदर बंद है bars means होता है बेडियों के अंदर बंद है stocking the length of his case ignoring visitors वो अभी जो अपने जो cage पीज रहा है उसकी length उतने ही length में घूम सकता है ignoring visitors और वो जो visitors वहाँ पर आ रहे हैं उससे देखने के लिए उनको ignore करता है he hears the last voice at night या वो माना last paragraph है sorry मैं इसका जो पहला paragraph था उसमें बताना भूल गया था अभी जो he should be snarling around houses ये third stranger है इसमें जो tiger है वो अपने natural habitat में है और fourth जो fourth stranger है हमारा उसमें जो हमारा tiger है वो है Jew के अंदर बंद है last stranger इसका है he hears the last voice at night the patrolling cars and stairs with his brilliant eyes at the brilliant stars he hears the last voice at night उसने जो लास्ट जो आवाज थी वह उसने जो आवास थी वह कल रात सुनी थी लास्ट जो अंतिम रात थी उस रात को उसने आवाज सुनी थी the patrolling cars और वह जो जो कार थी वह जो आवाज थी वो उन जो पेट्रोलिंग आज जो मतलब हापे सुरक्षा कर्मी थे उनके गाड़ियों की आवाज उसने सुनी थी वो कल रात सुनी थी उसने लास्ट आवाज और वो उन ब्रिलेंट स्टार्स अपने जो चमकदार आखे थी उनसे रात में उन चमकदार तारों को देख रहा था इस भरोसे से कि उसे नीद आजाएगी परन्तु उसे नीद नहीं आई इस पेरग्राप में इस स्टेंजा में जो बाग है वो जू के अंदर बंध है तो जो आवाज थी हो कल राथ सुनी थी लास्ट आवाज और अभी और रात में वो चमकते वे चारों को देखता है अपनी चमकीली आखों से परन्तु नीद आने के बहाने से परन्तु उसे नीद नहीं आती है तो ये आपकी पॉइम थी इसमें जो पॉइंट है वो कहना चाते थूआ है, कि कोई भी जानवर है, भले ही वो इंसानिक यूँ ना हो, इंसान अगर, इंसानिक विवेक सील प्राणी है, उसे अगर बंद रहना बार्स के अंदर रहना पसंद नहीं है, तो जानवर को कैसे रहेगा इसलिए वो कहना चाहते कि जो जानवर हैं उन्हें अपने नैच्रल हैपिटेट में रहने देना चाहिए उन्हें फ्री चोड़ना चाहिए तो इस तरह की पोई मैं अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में